मेरा हो मन स्वदेशी, मेरा हो तन स्वदेशी, मर जाओं तो भी मेरा हो मेर कफन स्वदेशी वेट बढ़ रहा है, वजन बढ़ रहा है, यह कफ की विक्रती है, तो आप चाते हैं कि कफ का रोग ना आए, मने वजन ना बढ़े आपका, सर्वी खासी जुकाम बुखार ना हो, टॉंसलाइटिस की प्रॉब्लम ना हो, आखें हमेशा अच्छी रहें, कान हमेशा अच्छी रहें, तो कान अच्छी रहें, आख अच्छी रहें, यह सब कफ के संतुलन से होता, जवान अच्छी रहें, कान अच्छी रहें, आख अच्छी रहें, वजन ना बढ़ें, गला ठीक रहें, बुखार सर्दी खासी जुकाम ना है, तो मतलब यह है, कफ को संतुलित रखो, और इसका सबसे सिंपल सूत्र है आयुवेज में चीनी मत खाऊ गुल खाऊ गुल शक्कर छोड़ दो ये शक्कर सबसे खतरना चीज है जो कफ बढ़ाती है कफ की विक्रती का सबसे बढ़ा कारण है शक्कर आपको एक इंट्रिस्टिंग बात बताओं भारत में जब से शुगर प्रडक्शन हुआ तबी से लोग ओबर वेट हुए हां यह बहुत बड़ी रिसर्च मैंने इस रिसर्च में बारे साल खराब किया हुआ पूरे डेटा इ से उसके तैले भारत में कोई ओवर्वेट नहीं था जब तक शुगर नहीं आई ती तब तक ये देश औवर वेट नहीं था आप से शुगर हैं सब मोटे मोटे उठी हो गये शक्वर निकलना शुरू हो गये जजो चीज डाइजिस्ट नहीं होती और जो चीज डाइजेस् TOP आपको समें सब्जों में आए जल्डे से हम खाना खाते हैं डिन या डिनर में कितना भी हम खाना खाएं सपोज हमने 200-300 ग्राम खाना खाया लगबग इतना ही हम खा पाते हैं उतना खाना खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खाईए गुड़ एक ग्राम तो यह जो एक ग्राम गुड़ आपने खाया यह आपके पूरे भोजन को विदिन फोर आपर चार घंटे में 100% डाइजेस्ट करा दे थोड़ा सा गुड़ गुड़ जो है ना बहुत बड़ा पाचक डाइजेस्टर है बहुत बड़ा गुड़ और आपने जो खाना खाया 200-300 ग्राम इसके पीछे आधा चम शुगर खा लीजे अब यह खाना आपको 8 घंटे तक हजम नहीं होगा शुग खाने तो और जितना भोजन आपने किया है इसकी पूरी इनरजी हाफ टी स्पून शुगर को डाइजेस्ट करने में खर्च हो जाएगा शुगर उपी खराब मत खाये शुगर में सबसे बड़ी खराबी जानते ही क्या है जो केमिकल शुगर को बनाने में इस्तेमाल होते है सबसे खराब केमिकल एक सल्फर नाम का केमिकल है जिसके बिना कभी भी शुगर बन नहीं सकती और सल्फर जो है पॉईजन है जहर है और वैसे भी शुगर इतनी महंगी है शक्कर इतनी महंगी है पचास रुपई किलो हो गई है क्यों आप दिमाग खराब करते हैं उसको खा ओंसता है और गुर से भी अच्छी है के चीज मिलती है महराश्टो में काकवी काकवी खाए है ही माज KIM ना काक्वी वो तो सबसे अच्छे काक्वी को चाय में डालिए काक्वी को दूद में डालिए काक्वी का मिठाई बनाईए लड्डू बनाईए हलुआ बनाईए शीरा बनाईए काक्वी से सब बनता तो या तो गुर लाईए नहीं तो काक्वी लाईए और गुर जब आप ख बहुत खराब है तो कौन सा गुर लाइं जो थोड़ा काला काला दिखता है गेहरे रंगा होता है डार कलर का होता है लाल लाल दिखता है दिखने में जो अच्छा नहीं लगता है वही गुड में क्वालिटी